हेलो एवरीवन, मेरा नाम राजीव है and welcome to this video. So इस वीडियो में हम लोग Computer Network स्टार्ट करने जा रहे हैं। ये CBSE class twelfth, eleven and twelfth के लिए है और ये अकॉर्डिंग टू न्यू सिलेबस जो अब का 2021-2022 का रिड्यूस सिलेबस है उसके हिसाब से है। तो यहाँ मैं पूरा बेसिक से स्टार्ट करने वाला हूँ और ये पूरा का पूरा टॉपिक हम लोग बहुत डिटेल में देखने वाले हैं। अगले वन वीक तक मैं रोज़ एक वीडियो पोस्ट करने वाला हूं Computer Network पे और एंड में जाते जाते इवन हम लोग Computer Network के कुछ बोर्ड्स के क्वेश्चन भी कवर करेंगे। सो स्टार्ट करते हैं, Computer Network क्या होता है। सो Computer Network जानने से पहले हमें ये जानना पड़ेगा नेटवर्क क्या होता है। रियल लाइफ में नेटवर्क का मतलब क्या हुआ। सी नेटवर्क का सिंपल सा मतलब ये है ना कि रियल लाइफ में अगर हम नेटवर्क की बात करें तो अगर दो या दो से ज्यादा लोग आपस में कनेक्टेड हैं समहाउ, सो एक बेसिकली एक नेटवर्क बन गया, एक नेटवर्क फॉर्म कर रहे हैं। जैसे एग्जाम्पल सपोज आपका फ्रेंड है जो कि मुंबई में रहता है, ठीक है, आपका एक फ्रेंड है जो कि दिल्ली में रहता है और आपका एक और फ्रेंड है जो सपोज कर्नाटका में रहता है, ठीक है। अब आपस में आप लोग कनेक्टेड हो, आप लोग का कम्युनिकेशन होता है, राइट। तो ये क्या फॉर्म हो गया, एक ह्यूमन नेटवर्क फॉर्म हो गया। ये आप लोगों के बीच में एक नेटवर्क फॉर्म हो गया, बस इसी को हम नेटवर्क बोलते हैं। और इस नेटवर्क में तीन लोग, चार लोग, दस लोग, कितने भी लोग हो सकते हैं, ठीक है। सो ह्यूमन नेटवर्क का मतलब क्या, दो या दो से ज्यादा लोग आपस में अगर कनेक्टेड हैं और वो आपस में अगर रिसोर्स शेयर कर सकते हैं, तो अगर आप तीनों फ्रेंड हो और आपस में कनेक्टेड हो और रिसोर्स आप लोग शेयर कर सकते हो, रिसोर्स शेयर करने का क्या मतलब हुआ, सपोज आप मुंबई में रहते हो, आप एक बुक लेने गए, वो बुक मुंबई में नहीं मिला, तो आपने दिल्ली वाले फ्रेंड को बोला कि ब्रो ये बुक चाहिए, तो इसने दिल्ली में बुक मिल गया, इसने बुक परचेज किया और आपको पार्सल कर दिया मुंबई में, ठीक है। तो आपने बेसिकली क्या किया, रिसोर्स शेयर किया, एक दूसरे का आप हेल्प ले रहे हो, ठीक है। तो बस यही हो गया नेटवर्क, ह्यूमन नेटवर्क। आप अपने घर में भी देखो लोग, देखो ना, जो पांच छह लोग घर में फैमिली मेंबर हैं वो आपस में कनेक्टेड हैं, ठीक है, आपस में एक ट्रस्ट है और आपस में वो चीजों को शेयर करते हैं, तो फैमिली में एक ह्यूमन नेटवर्क हो गया। तो इस तरीके से आप रियल लाइफ में हर जगह नेटवर्क देख सकते हो, राइट। आपने वो एमएलएम वाला देखा होगा ना, जो एमएलएम का कंसेप्ट चलता है कि भाई ज्वाइन कर लो, अगले दिन तो तुम बीएमडब्ल्यू खरीद लोगे, तो उसमें भी बेसिकली नेटवर्किंग वाला ही होता है कि एक बंदा होता है वो अपने अंदर दो नीचे दो लोगों को अपने नीचे ऐड करता है, फिर ये अपने नीचे दो लोगों को ऐड करता है, फिर ये अपने नीचे दो लोगों को, इस तरीके से नेटवर्क की पूरी एक ट्री फॉर्म होती है। अब इसको हम नेटवर्क क्यों बोलते हैं, क्योंकि जितने भी लोग ज्वाइन कर रहे हैं सब आपस में कनेक्टेड हैं एक दूसरे से। ये देखो, ये नीचे वाले दोनों अपने टॉप वाले से कनेक्टेड हैं और ये टॉप वाला इससे कनेक्टेड है और ये ए इससे कनेक्टेड है, फिर ये भी इन दोनों से कनेक्टेड है, तो ये भी एक नेटवर्क हो गया। तो ये तो हमारा नेटवर्क हो गया रियल लाइफ में। अब कंप्यूटर साइंस में नेटवर्क क्या होता है? So here is the definition. A computer network is an interconnection among two or more computers or computer devices. Devices. So अगर दो या दो से ज्यादा कंप्यूटर या कंप्यूटर डिवाइस, कंप्यूटर डिवाइस में क्या गया, क्या क्या आ गया? आपका फोन हो गया, आपका मॉडेम हो गया, आपका टैबलेट हो गया, स्मार्ट वॉच हो गया, आपका जो इंटरनेट टीवी आ रही है, आपका जो राउटर हो गया, आपका जो गेमिंग स्टेशन हो गया, ये सारे कंप्यूटर डिवाइसेस में आते हैं, ठीक है। तो अगर दो या दो से ज्यादा कंप्यूटर डिवाइसेस आपस में कनेक्टेड हैं तो बेसिकली वो Computer Network फॉर्म कर रहे हैं। अगर मैं इसके सिंपल एग्जांपल की बात करूं, आपके घर में अगर राउटर लगा होगा, राउटर, तो राउटर से तुम्हारा हो सकता है कंप्यूटर भी कनेक्टेड हो, इसी राउटर से तुम फोन भी कनेक्ट करके रखे होगे, इसी राउटर से तुम टैबलेट भी अपना कनेक्ट करके रखे होगे, तो ये क्या हो गया, एक Computer Network हो गया, राइट। सो आई होप समझ में आ गया होगा कि क्या होता है computer network. Is an internet connection among two or more computers or computing devices, right? फिर नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, such interconnection allows computers to share data and resources among each others. A basic computer network may connect few computers placed in a room. So computer network में जो सारे कंप्यूटर्स आपस में कनेक्टेड रहते हैं या फिर जो कंप्यूटिंग डिवाइसेस आपस में कनेक्टेड रहते हैं, वो सारे आपस में क्या करते हैं, डेटा को शेयर कर सकते हैं कि नहीं, इंफॉर्मेशन को शेयर कर सकते हैं कि नहीं। जैसे मान लो, जैसे पिक्चर यहाँ पे दिख रहा है, सो सपोज, जस्ट मुझे एक मिनट डेस्कटॉप पे आ जाने दो। अब अगर मैं इस पिक्चर की बात करूं तो यहाँ पे एक Computer Network है, ठीक है। ये देखो यहाँ पे आपका राउटर हो गया, इस राउटर से आपका कंप्यूटर कनेक्टेड है, ये वाला हमारा कंप्यूटर भी कनेक्टेड है, हमारा वीडियो गेम कंसोल कनेक्टेड है, स्ट्रीमिंग डिवाइस कनेक्टेड है, हमारा टैबलेट भी कनेक्टेड है, हमारा फोन भी कनेक्टेड है। अब ये सारे के सारे डिवाइसेस आपस में इंफॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं कि नहीं, राइट। फोन आपका कनेक्टेड है अगर इस राउटर से, तो ये फोन क्या कर सकता है, इस राउटर से बेसिकली कम्युनिकेट कर रहा है। तो ये कम्युनिकेशन कैसे हो रहा है, इंफॉर्मेशन शेयर करके ही ना, ठीक है। आपका जो कंप्यूटर है वो भी इस मॉडेम से कनेक्टेड है, तो ये कंप्यूटर इस मॉडेम से क्या कर रहा है, इंफॉर्मेशन शेयर कर रहा है, राइट। ये टैबलेट है, ये भी इस मॉडेम से कनेक्टेड है। क्लियर हो गया? तो हमारे Computer Network में जितने डिवाइसेस होते हैं जो आपस में कनेक्टेड होते हैं, वो क्या कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन और रिसोर्स को आपस में शेयर कर सकते हैं, राइट। अगर नहीं पता तो आपको मैं बता दूं कि किसी भी नेटवर्क में, सपोज एक नेटवर्क है, अब इस नेटवर्क में हम चाहें तो ये आपका फोन जो है आपके टैबलेट से डायरेक्टली भी कम्युनिकेट कर सकता है। तो किसी भी नेटवर्क में जो नोड्स होते हैं, नोड्स का मतलब क्या हो गया, अब इसको समझो। हमारे नेटवर्क में जितने भी कंप्यूटिंग डिवाइसेस कनेक्टेड हैं सबको हम नोड बोलते हैं। तो यहाँ पे हमारा ये जो कंप्यूटर है ये भी नोड हो गया, ये राउटर भी नोड है, ये स्मार्टफोन भी नोड है, टैबलेट भी नोड है, ये वीडियो गेम कंसोल भी नोड है। तो किसी भी Computer Network में जितने भी कंप्यूटर्स या कंप्यूटिंग डिवाइसेस कनेक्टेड हैं वो सारे नोड कहलाते हैं।
सो आई होप इतना क्लियर हो गया होगा, राइट। तो नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं हम लोग। So a computer network can include different types of host, also called nodes, like server, desktop, laptop, cellular phones. अभी जो मैंने बताया, और यहाँ पे मैंने इमेज भी दिया हुआ है। सो बेसिकली यहाँ पे देखो कि कोई भी जो Computer Network होता है उसमें जो हमारे कंप्यूटिंग डिवाइसेज आपस में कनेक्टेड होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, होस्ट बोलते हैं या फिर नोड्स बोलते हैं। तो अगर मैं इस इमेज की बात करूं तो यहाँ पे देखो, अब इसको मैं एक्सप्लेन कर रहा हूं, यहाँ पे देखो कितने सारे कंप्यूटिंग डिवाइसेस हैं। तो यहाँ पे तुम्हारा फोन है, ठीक है, फिर तुम्हारा लैपटॉप है, फिर तुम्हारा टैबलेट है, फिर तुम्हारा राउटर हो गया, ये जो बॉक्स है, फिर तुम्हारा कंप्यू-, मेन कंप्यूटर हो गया, फिर तुम्हारा ओटीटी, सपोज तुम कोई स्ट्रीमिंग नेटफ्लिक्स को देख रहे हो तो ओटीटी हो गया। फिर तुम्हारा नेटवर्क आ कहाँ से रहा है, वो जो तुम्हारे शहर में इंटरनेट का टावर होगा उससे नेटवर्क हो गया, तो इंटरनेट का टावर भी एक होस्ट हो गया, ठीक है, ये एंटीना भी एक होस्ट हो गया। तो ये सारे क्या हैं, हमारे नेटवर्क के नोड्स हैं। तो वही है हमारा point, a computer network can include different types of host also called nodes like server, desktop, laptop, cellular phones. अब किसी भी नेटवर्क में हमारा सर्वर वो होता है जो कि पूरे नेटवर्किंग को कंट्रोल करता है। जैसे अगर आप मान लो ये हमारा राउटर है, ठीक है, और इस राउटर से अगर मैं चलता हूं वापस ब्लैक स्क्रीन पे फिर एक्सप्लेन करता हूं। अब देखो, सपोज तुम्हारे घर में एक राउटर लगा हुआ है, ठीक है, एक राउटर है, ठीक। अब इस राउटर से तुम्हारा फोन कनेक्टेड है, इसी राउटर से तुम्हारा कंप्यूटर भी कनेक्टेड है, और इसी राउटर से तुम्हारा टैबलेट भी कनेक्टेड है। तो इस नेटवर्क में जितने भी कंप्यूटिंग डिवाइसेस हैं सब के सब नोड कहलाएंगे। मतलब चलो सबको मैं नाम दे देता हूं ए, इसका नाम दे देता हूं बी, then सी, और जो राउटर है उसको डी। तो ये चारों के चारों पहले तो नो-, नोड कहलाएंगे, ए भी नोड है, बी, सी, डी सब नोड हैं। बट इन नोड में जो हमारा डी है यानी राउटर, राउटर इस पूरे नेटवर्क को कंट्रोल कर रहा है, ठीक है। तो राउटर क्या कहलाएगा, सर्वर कहलाएगा, सर्वर। और जो बाकी सारे कंप्यूटिंग डिवाइसेस हैं जो कि इस सर्वर से कनेक्टेड हैं, इनको हम क्लाइंट बोलेंगे, याद रखना। तो किसी भी नेटवर्क में जो हमारा सर्वर होता है वो क्या करता है, पूरे नेटवर्क को कंट्रोल करता है, और जो बाकी कंप्यूटिंग डिवाइसेस होते हैं जो कि सर्वर से कनेक्टेड रहते हैं उन सबको हम क्या बोलते हैं, उन सबको हम क्लाइंट बोलते हैं, राइट। सो आई होप इतना क्लियर हो गया होगा। वापस चलते हैं अपने हम स्लाइड पे। सो अगला पॉइंट देखो, in a communication network each device that is a part of network and that can receive, create or store or send data to different network routes is called node. अभी मैंने बताया किसी भी कम्युनिकेशन नेटवर्क में जितने भी डिवाइसेस कनेक्टेड रहते हैं आपस में, ठीक है, वो आपस में क्या-क्या कर सकते हैं, डेटा रिसीव कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं, सेंड कर सकते हैं, ठीक है, उन सबको हम नोड बोलते हैं। जैसे अगेन मैं एक दूसरा एग्जांपल लूं, तो सपोज तुम्हारे घर में एक प्रिंटर है, ठीक है, एक प्रिंटर है, और तुम्हारे घर में ये तुम्हारे भाई का रूम है, रूम ए इसका नाम ले लेते हैं, रूम वन, ये तुम्हारा रूम है, इसका मैं नाम ले लेता हूँ रूम टू, और ये तुम्हारी सिस्टर का रूम है, इसका मैं नाम ले लेता हूँ रूम थ्री। अब तुम्हारे रूम में एक कंप्यूटर है और एक तुम्हारा फ़ोन है। तुम्हारे भाई के रूम में सपोज एक लैपटॉप है, लैपटॉप बहुत ख़राब बना है बट समझ जाना, और एक टैबलेट है। तुम्हारी सिस्टर के रूम में एक कंप्यूटर है और एक फ़ोन है, ठीक है। अब इस सारे के सारे डिवाइसेस हमारे इस प्रिंटर से कनेक्टेड हैं, मतलब रूम वन में जो कंप्यूटर है वो भी, और रूम वन में जो हमारा फ़ोन है वो भी कनेक्टेड है। रूम टू का कंप्यूटर भी प्रिंटर से कनेक्टेड है और रूम टू का जो टैबलेट है वो भी प्रिंटर से कनेक्टेड है। रूम थ्री का कंप्यूटर भी प्रिंटर से कनेक्टेड है और रूम थ्री का जो फ़ोन है वो भी प्रिंटर से कनेक्टेड है। तो यहाँ पे इस ये जो प्रिंटर है, प्रिंटर एक रिसोर्स हो गया, इसका यूज सारे नोड कर सकते हैं। मतलब रूम, रूम वन के अंदर जो दो नोड है, हमारा कंप्यूटर और फोन, ये दोनों प्रिंट कर सकते हैं इस प्रिंटर का यूज करके। रूम टू के अंदर जो हमारा दो नोड है, कंप्यूटर और टैबलेट, ये दोनों भी प्रिंट कर सकते हैं। और रूम थ्री के अंदर जो हमारा दो नोड है, कंप्यूटर और फोन, ये दोनों भी प्रिंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखो इतने सारे नोड, कितने नोड हुए, one two three four five six, six node आपस में इस प्रिंटर को शेयर कर रहे हैं, रिसोर्स को शेयर कर रहे हैं, राइट। I hope clear हो गया होगा। सो, वापस चलते हैं अपने पीपीटी पे हम। So in a computer network, each device that is a part of a network and that can receive, create or store or send data to different network roots is called node. I hope node समझ में आ गया होगा, राइट। और कैसे नोड आपस में कम्युनिकेट करते हैं ये भी समझ में आ गया होगा। अगले पॉइंट पे चलते हैं। अब ये तीन हमारा एडवांटेज है कि Computer Network का एडवांटेज क्या है। तो Computer Network का सबसे पहला एडवांटेज है ईज ऑफ एक्सेसिबिलिटी। सो इसका मतलब क्या हुआ, देखो modern computer network are easy to explore, so even if you are kid or a person new to technology will find it easy to connect. तो जो हमारा Computer Network है वो बहुत ईजी होता है उसको एक्सेस करना। अब तुमने घर में अगर एक राउटर लगाया है, ठीक है, अब कोई तुम्हारे घर में छोटा भाई आया दूसरे शहर से, बोला कि भाई साहब नेट चल रहा है क्या आपके यहाँ, तो तुम उसको राउटर का पासवर्ड बता दोगे, वो अपने फ़ोन से राउटर से कनेक्ट हो जाएगा। यानी जो तुम्हारे घर का नेटवर्क है, अब तुम्हारे भाई का फ़ोन भी उस नेटवर्क का पार्ट हो गया, ठीक है। तो आज के टाइम में जो भी नेटवर्क होते हैं बहुत ईजी टू एक्सेस होते हैं, आसानी से कोई भी कनेक्ट कर सकता है। दूसरा रिसोर्स शेयरिंग, जो मैंने अभी बताया कि Computer Network में रिसोर्स को सारे नोड यानी सारे कंप्यूटिंग डिवाइसेस आपस में शेयर कर सकते हैं। जो मैंने अभी प्रिंटर का एग्जांपल दिया था कि अगर एक प्रिंटर है और मान लो इस नेटवर्क में बहुत सारे कंप्यूटर हैं, कंप्यूटर में अब तुम फोन भी समझ सकते हो, टैबलेट भी समझ सकते हो, ये सारे आपस में कनेक्टेड हैं, ये सारे आपस में कनेक्टेड हैं। तो ये सारे के सारे कंप्यूटर इस प्रिंटर को शेयर कर सकते हैं। तो प्रिंटर क्या है, मान लो एक रिसोर्स है, तो देखो इस नेटवर्क में सारे नोड इस रिसोर्स को शेयर कर रहे हैं कि नहीं, तो वही है हमारा रिसोर्स शेयरिंग। क्या लिखा है, the main aim of a computer network is to enable sharing of resources among its users. You can use resource such as printers, scanner का भी यूज कर सकते हैं, फोटोकॉपी मशीन का भी यूज कर सकते हैं, राइट। नेक्स्ट है connectivity. So computer network improve connectivity irrespective of a person location. तो तुम देख सकते हो कि आज के टाइम में कोई कहीं पे रहता हो, सब लोग आपस में कनेक्टेड हैं। कैसे कनेक्टेड हैं? जैसे फेसबुक एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है Computer Network का। फेसबुक की हेल्प से पूरी दुनिया से लोग अपने अपने कंप्यूटर से आपस में कनेक्टेड हैं। कनेक्टेड हैं कि नहीं, राइट? सब लोग आपस में कनेक्टेड हैं, कोई कहीं पे हो, सब लोग आपस में कनेक्टेड हैं। और ये लोग आपस में एक दूसरे को मैसेज सेंड कर सकते हैं, फोटो सेंड कर सकते हैं, इंफॉर्मेशन शेयर कर सकते हैं, रिसोर्स शेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पे वही एग्जांपल दिया हुआ है, the computer network improve connectivity irrespective of computer location. In these testing times we can see live example as we use video call apps और Google document to connect with our friends and colleges. अब तुम देखो आज पूरी क्लासेस ऑनलाइन चल रही हैं, तो कैसे चल रही हैं, होता क्या है यहाँ पे ऑनलाइन जो क्लासेस चल रही हैं वो भी एक नेटवर्क हुआ ना। कैसे? तुम्हारा जो टीचर है उसने क्या किया कि जूम एप्लीकेशन पे मीटिंग ऑन कर दिया। अब तुम मान लो मुंबई में बैठे हो, तुम अपने कंप्यूटर से तुम इस जूम का जो उसका आईडी है उसे कनेक्ट कर गए। तुम्हारा एक फ्रेंड दिल्ली में है, वो भी सेम जूम की आईडी से इससे कनेक्ट कर गया। एक मान लो फ्रेंड न्यूयॉर्क में है, तो ये भी इस जूम की जो आईडी होगी इससे कनेक्ट कर गया। तो अब देखो एक नेटवर्क फॉर्म हो गया कि नहीं, ये भी एक नेटवर्क फॉर्म हुआ, ठीक है। तो ये फायदा है नेटवर्क का, कनेक्टिविटी, कोई कहीं पे भी हो सब लोग आपस में कनेक्ट कर सकते हैं, राइट। सो अगर तुम्हारे एग्जाम में आता है what is the advantage of computer network, तो तुम एग्जाम्पल में लिख सकते हो ये तीनों point, ease of accessibility, resource sharing and connectivity. So बस आज के वीडियो में इतना ही। आज हमने क्या देखा, आज हमने देखा कि Computer Network क्या होता है। सो Computer Network क्या होता है, कोई भी डिवाइसेस अगर आपस में कनेक्टेड हैं, दो या दो से ज़्यादा डिवाइसेस, तो उसको हम क्या बोलेंगे, Computer Network. अब वो डिवाइसेस जरूरी नहीं कि एक ही घर में या एक ही ऑफिस में हो, हो सकता है वो डिवाइसेस पूरी दुनिया में फैले हुए हों, इंटरनेट की हेल्प से आपस में कनेक्टेड हो। दूसरा हमने देखा नोड क्या होता है, तो किसी भी नेटवर्क में जितने भी कंप्यूटिंग डिवाइसेस कनेक्टेड हैं उन सबको हम नोड बोलते हैं। फिर नोड भी दो तरीके के होते हैं, एक नोड होगा जो पूरे नेटवर्क को कंट्रोल कर रहा है उसको हम सर्वर बोलते हैं, और बाकी जितने नोड हैं उन सबको क्लाइंट बोलते हैं। फिर हमने देखा था कि different type of host, server, desktop, laptop, cellular phones, ये सारे के सारे हमारे कंप्यूटिंग डिवाइसेस होते हैं जिनको हम होस्ट या नोड बोलते हैं। फिर हमने अगला पॉइंट क्या देखा था, in a communication network each device that is a part of computer network that can receive, create or store data to different network is called a node. Already मैं बता चुका हूं। और फिर हमने देखा advantage, advantages of computer network. So, uh, thank you for watching this video. हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में, और अगले वीडियो में हम लोग बात करेंगे evolution of computer network. And one thing more, अगर इस वीडियो में कुछ समझ में नहीं आया या तुम्हें लगता है कि कोई चीज़ है जो सही तरीके से एक्सप्लेन नहीं की गई है, so you are free, you are, you are completely free to suggest. Comment में मुझे बताओ कि इसको और मैं कैसे इंप्रूव कर सकता हूँ और इसमें इस चीज़ों को और सही तरीके से मैं कैसे रख सकता हूँ, राइट। और कोई भी डाउट है कमेंट में पूछ सकते हो। अगला वीडियो जो Computer Network में नेक्स्ट टॉपिक है तुम्हारा evolution of computer network, so उस पे होने वाला है, and then types of computer. So thank you for watching this video. अगर कंटेंट अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो। Thank you.